आप सबको पूनम का प्यार भरा नमस्कार। आज आपके साथ मैं घर से चूहे भगाने का एक ऐसा तरीका शेयर करूँगी जो 100 परसेंट वर्क करता है। अगर आप इस तरीके से अपने घर में इस टिप को इस्तेमाल करते हैं तो कहीं भी घर में चूहे दिखाई नहीं देंगे। साथ ही साथ कॉकरोच और छिपकली से भी छुटकारा मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, बहुत यूजफुल वीडियो है। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक विनम्र निवेदन करूँगी कि आप देश दुनिया के किस कोने से इस वीडियो को देख रहे हैं, अपने शहर या गाँव का नाम ज़रूर मेंशन करें, जिससे कि मैं आपको थैंक यू बोल सकूँ। और आज का थैंक यू जाता है डॉक्टर शशिकांत जी को प्रयागराज से, संगीता अग्रवाल जी को ग्वालियर से, पंडित चंद्र प्रताप मिश्रा जी को नोएडा से और सुरेंद्र राज जी को दुबई से। तो आप सबको फिर से एक बार मैं बहुत बहुत धन्यवाद कहूँगी और बिना देर करे हुए आज का स्पेशल वीडियो स्टार्ट करूँगी। आज की इस वीडियो को अगर आपने लास्ट तक देखा तो आप अपने घर से छिपकली, कॉकरोच और चूहे तीनों चीज़ों को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। यकीन मानिए इतनी पावरफुल रेमेडी है कि आज के पहले आपने देखी नहीं होगी। वैसे मैंने इस तरह की वीडियो आपके साथ शेयर किए हैं, लेकिन कई लोगों की वापस डिमांड थी कि घर में कॉकरोच बहुत ज़्यादा हो गए हैं और ये रेमेडी कॉकरोच के लिए तो रामबाण दवा है। घर में कॉकरोच दिखाई ही नहीं देंगे। आप कितने भी छिड़काव करा लें, कोई भी मेडिसिन रख लें, इससे ज़्यादा पावरफुल हो ही नहीं सकती। घर में आज के बाद आपको कॉकरोच नहीं दिखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको कोई ऐसा बर्तन लेना है जिसको आप खाने में इस्तेमाल ना करें और फिर आपको लेना है बोरिक एसिड। ये हम कैरम बोर्ड में इस्तेमाल करते हैं। तो आराम से आपको केमिस्ट शॉप में मिल जाएगा। 10 से 15 रुपए का एक डब्बा मिलता है, आप लेके आ सकते हैं। और इसके बिना ये रेमेडी अधूरी है। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच बोरिक एसिड पाउडर लिया है। अब हमको इसी के साथ ऐड करना है गेहूँ का आटा। आप यहाँ पे गेहूँ का आटा या फिर चने का आटा, बेसन, इन तीनों चीज़ों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने केवल गेहूँ के आटे का ही इस्तेमाल किया है। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच बोरिक एसिड लिया, दो चम्मच ही गेहूँ का आटा ले लिया है। और अब हम एक बहुत ही खास चीज़ किचन से ही लेंगे और वो खास चीज़ है पिसी हुई चीनी। बिल्कुल सही देख रहे हैं, हम अपने घर में जो चीनी इस्तेमाल करते हैं उसको मैंने पीस लिया है और एक छोटे चम्मच पिसी हुई चीनी ले ली है। अब हमको इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपको मैं जो मेजरमेंट बता रही हूँ बिल्कुल इसी क्वांटिटी में आप ये सारी चीज़ें डालिएगा और मैं गारंटी से बता रही हूँ कि घर में चूहे, छिपकली और कॉकरोच नहीं दिखाई देंगे। लेकिन आपको इसमें जो खास रेमेडी है उसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना और वो है बोरिक एसिड। अब हमको एक और पावरफुल चीज लेनी है और वो है रूम टेम्परेचर में रखा हुआ दूध। आप यहाँ पे दूध का ही इस्तेमाल करेंगे। तो मैंने यहाँ पे दूध ले लिया और दूध इतना ही डाला है कि इसका बढ़िया सा एक डो बन के तैयार हो जाए। तो देखिए सारी चीज़ों को मैंने स्पून से ही मिक्स कर लिया। आप चाहें तो हाथों में ग्लव्स पहन ले या फिर डायरेक्ट इस तरह से हाथों से भी ये गीला आटा लगा के तैयार कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने ये डो बना के तैयार कर लिया है। ये हमने डो थोड़ा सा गीला इसलिए रखा है क्योंकि जब हम अभी इसको इस्तेमाल करेंगे ना तो ये बहुत बढ़िया कॉकरोच के लिए वर्क करेगा। अब हमको इस गीले गीले आटे को ही अपने घर में हर एक उस जगह में लगाना है जहाँ से कॉकरोच निकलते हैं। आपने देखा होगा कॉकरोच अधिकतर लाइट के बोर्ड के पीछे से निकलते हैं या फिर कोई भी छोटा सा भी हॉल हुआ, वहाँ से कॉकरोच निकलते हैं और फिर उसी में छिप जाते हैं। तो आपको इस तरह से इस गीले गीले आटे को हर एक उस जगह में लगा देना है जहाँ से कॉकरोच निकलने वाले होते हैं। तो ये देखिए, मैं इस तरह से जहाँ भी हॉल दिख रहे हैं वहाँ पे लगा दे रही हूँ। आपको एक चीज़ और बताऊँगी कि मेरे घर में कहीं भी कॉकरोच नहीं है, क्योंकि मैं इस रेमेडी को हर दो महीने में बदल देती हूँ। ये रेमेडी दो महीने तक बहुत बढ़िया से वर्क करती है। उसके बाद आप इसको हटा दें और दो महीने बाद नई रेमेडी बना के फिर से इसी तरह अपने घर में अप्लाई करें। आप कितने भी महंगे महंगे छिड़काव करा लें, कोई भी चीज़ अपने घर में डाल लें, इससे बढ़िया असरदार हो ही नहीं सकती। तो ये तो रहा कॉकरोच भगाने का तरीका जो हमको गीले आटे से करना है। अब इसी आटे में थोड़ा सा बोरिक पाउडर और ऐड कर दें, केवल एक छोटे चम्मच, और बस इस तरह की छोटी छोटी गोलियां बना लें। अब हमको इन गोलियों को चूहे भगाने के लिए इस्तेमाल करना है। आप इन गोलियों को घर के हर एक उस कोने में डाल दें जहां से चूहे आते हैं। इन गोलियों को देखने के बाद छिपकली भी नहीं आएगी, चूहे भी नहीं आएंगे और कॉकरोच से तो छुटकारा मिल ही गया। तो अब हमारा घर बीमारियों से दूर रहेगा, घर में ये कोई भी चीज़ें नहीं आएंगी जिससे हम बीमार हो सकते थे। तो होप करती हूँ आज का वीडियो फिर से बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगा हो।